इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आप पोको एफ़ बारे में अब आए था तो बहुत से लोग बस उसी के बारे में बात कर रहे थे काफी लोगों ने उन्हें खरीदा भी in fact मैंने भी जो है यूज करके देखा है POCO F1 काफी amazing device है हमें इसमे snapdragon का 845 देखने को मिल गया था उस price segment में so बहुत से लोगों ने इसे खरीदा भी और यूज भी किया so हर कोई यही कहता है कि POCO F1 best device है अपने price के लिए अब POCO F2 के बारे में बात करतो हो यहाँ पे जो है कुछ leaks and rumors आये हैं तो सबसे बहले हम लोग display की बात करते हैं so display में यहाँ पे हमें water droplet notch देखने को मिल जाएगी for sure then यहाँ पे in display fingerprint scanner के कुछ rumors आये हैं so mostly हमें इस price में जो है fingerprint scanner भी देखने को मिल सकता है वो भी in display वाला उसी के साथ साथ यहाँ पे अगर मैं camera की बात करो तो पीछे की तरफ हमें triple camera setup भी मिल सकता है so अगर इस price में triple camera setup देता है Xiaomi so सच में यह device जो है OnePlus को टकर दे सकता है उसी के साथ यहाँ पे हमें 10 GB की RAM देखने को भी मिल सकती है so Xiaomi ने जो अपने Mi Mix 3 में भी 10 GB की RAM वाला variant निकाला था so POCO F2 में भी शायद हमें मिल सकता है बट इसका price थोड़ा जादा हो सकता है like 30,000 प्लस भी जा सकता है इसका price so यहाँ पे जो है इसके 3 या 4 variant लांच होंगे and POCO F1 में यहाँ पे बहुत सी cost cutting की गई थी उसको सस्ता बनाने के लिए so POCO F2 में भी हमें यहाँ पे cost cutting देखने को मिल सकती है and then उसी के साथ यहाँ पे हमें snapdragon का 855 देखने को मिल सकता है अब snapdragon 845 आया था POCO F1 में so उस price range में वो chipset देना impossible है but still Xiaomi ने यह करके दिखा दिया तो शायद हमें POCO F2 में snapdragon 855 भी मिल सकता है और यह 5G phone भी हो सकता है so guys बहुत से rumors है so अभी भी कुछ final नहीं है जो भी raw info है वो ही में collect करके यह वीडियो को बना रहा हूँ so guys देखते हैं और क्या rumors आते हैं so latest update के लिए मेरे चानल को यार subscribe कर लो लाइक कर दो इस वीडियो को share कर दो अगर पसंद आया तो और चैनल पे giveaway चल रहा है उसमें भी part ले सकते हो उपर icard पर आपको link मिल जाएगा so guys मैं मिलता हूँ एक और नहीं वीडियो में till then have a great day goodbye